जो लोग साधना की एक अवस्था में होते हैं, जिसे रितंभरा प्रग्या कहते हैं, वे शायद सौनिक ध्वनियों से परे की ध्वनिया सुन पाएं। प्राणमय कोश, 72,000 नाडियों से बना है, तो शरीर में 108 सक्रिय उर्जा केंद्र या चक्र हैं। तो इंसानी सिस्टम को जागरत करने का ये आयाम, इन 108 ध्वनियों के प्रयोग से, मानव तंत्र को उसकी परम संभावना तक विक्सित करने के इस आयाम को नादियों कहते हैं। Today it is common scientific knowledge that the whole existence is a reverberation of energy. आज विज्ञान ये अच्छे से समझता है कि पूरा अस्तित्व पूर्जा का स्पंदन है। दूसरे शब्दों में कहें, तो पूरा अस्तित्व कभी एक स्पंदन बन जाता है, तो कभी भौतिक रूप ले लेता है। तो समपूर्ण भौतिक अस्तित्व का स्त्रोत आज के आधुनिक विज्ञान के अनुसार एक गुंजन या स्पंदन है। यौगिक विज्ञान ने ये हजारों साल पहले पहचान लिया था, और कहा था कि पूरा अस्तित्व, ध्वनी या नाध है, क्योंकि जहां स्पंदन होगा, वहां ध्वनी भी होगी। स्पंदन शब्द तो बस एक जानकारी है, पर इंसानी अनुभव में हर स्पंदन का अनुभव एक ध्वनी होती है। अस्तित्व में होने वाली सभी स्पंदन, फिलहाल इंसान के कानों से सुने नहीं जा सकते। स्रिष्टी की गूंज की सभी ध्वनिया इंसानी कानों द्वारा सुनी नहीं जा सकती। फ्रिक्वेंसी का बस एक छोटा सा हिस्सा उपलब्ध है, उन्हें सॉनिक ध्वनिया कहते हैं। उनसे उपर वाली ध्वनियों को अल्ट्रासॉनिक कहते हैं, जो नीचे हैं उन्हें सबसॉनिक. अल्ट्रासॉनिक और सबसॉनिक ध्वनिया इनसानी कानों से नहीं सुनी जा सकती, जब तक कि इनसान प्रयास नहीं करता, फ्रिक्वेंसियों के छोटे हिस्से की सीमाओं से परे जाने के लिए जरूरी साधना नहीं करता जो लोग साधना की एक अवस्था में होते हैं, जिसे रितंबरा प्रग्या कहते हैं वे शायद सौनिक ध्वनियों से परे की ध्वनिया सुन पाएं पर ज्यादा तर मनुष्य फ्रिक्वेंसियों के इस छोटे हिस्से तक ही सीमित हैं सुरिष्टी में पहले से मौजूद इन ध्वनियों की अच्छे से रची गई व्यवस्था को ही संगीत कहते हैं विशेश रूप से भारतिय शास्त्रिय संगीत इनसानी सिस्टम की गहरी समझ पर आधारित हैं क्योंकि हमारा हर अनुभव वाकई हमारे अंदर ही हो रहा है प्रकाश और अंधकार हमारे अंदर घट रहा है ध्वनियों और मौन हमारे अंदर हो रहा है खुशी और दुख हमारे भीतर हो रहा है, पीड़ा और आनंद हमारे भीतर हो रहा है हर इंसानी अनुभव सिर्फ हमारे भीतर ही होता है, ये कभी भी हमसे बाहर नहीं घटता क्यूंकि हम खुद अपने अनुभव का आधार है हमारा हर काम हमारी अपनी प्रकृती पर आधारित होता है इसी लिए संगीत में शरीर के कुछ आयाम पहचाने गए जो हमारे द्वारा पैदा की जाने वाली या हम तक आने वाली ध्वनियों से जुड़े हैं इंसानी सिस्टम को पाँच कोशों या शरीर की पाँच परतों के रूप में देखा जाता है अन्नमयकोश, मनोमयकोश, प्राणमयकोश, विज्यानमयकोश और आनंदमयकोश इन पाचों में प्राणमयकोश सबसे महत्वपूर्ण है प्राणमयकोश 72,000 नाडियों से बना है जो 114 तरीकों से मिलती हैं और फिर से विभाजित होती हैं या कहें कि मानविय प्राणाली में 114 मिलन बिंदु हैं इन में से दो भौतिक प्रकृती से बाहर हैं और 112 अंदर हैं इन 112 में से चार काफी हद तक निश्क्रिय हैं तो शरीर में 108 सक्रिय उर्जा केंद्र या चक्र हैं इन 108 को इडा और पिंगला के रूप में दाएं और बाएं में बाटा गया है दोनों ओर 54 बटे हुए हैं इसी आधार पर हमने 54 ध्वनियों की संस्कृत वर्ण माला बनाई ये 54 ध्वनियां पुरुष और स्त्री प्रकृतियों की दो अभिव्यक्तियां हैं ये 108 ध्वनियां इनकी दो अलग अभिव्यक्तियों का 108 के बराबर होना इसका अपना महत्व है और संगीत का पूरा सिस्टम इन 108 से ही विक्सित हुआ है तो भारतिय शास्त्रिय संगीत का बुनियादी काम इन 108 को छुना या शरीर में इन 108 चक्रों या बिंदूओं को जागरत करना है जिससे इनसानी चेतना विक्सित होकर आसानी से अधिक उचे स्तर पर पहुँचती है तो संगीत कभी भी सिर्फ मनुरंजन का साधन नहीं रहा ये इनसान को एक ब्रमहांडिय सत्ता में विक्सित करने का एक तरीका रहा है तो इंसानी सिस्टम को जागरुत करने का ये आयाम, इन 108 ध्वनियों के प्रयोग से मानव तंत्र को उसकी परम संभावना तक विक्सित करने के इस आयाम को नाद योग कहते हैं तो भारतिय शास्त्रिय संगीत नाद योग की इस बुन्यादी प्रक्रिया का विक्सित रूप है अगर कोई जरूरी भागिदारी के साथ संगीत सुनता है या खुद को उस प्रक्रिया में शामिल कर लेता है जिसे हम शास्त्रिय संगीत कहते हैं तो इसे सिर्फ शरीर में मधुर्ता नहीं आती इससे सिर्फ भावनाओं में मधुर्ता नहीं आती ये चीजें भी होती है पर ये एक तरीका है जिससे जीवन के विवश करने वाले चक्रों से बाहर निकल कर और उनसे परे जाकर स्वतंत्रता और मुक्ति की एक परम प्रक्रिया प्राप्त की जा सकती है शास्त्रिय संगीत खुद में उतरने का एक बहुत ही परिश्कृत और अद्भुत तरीका है ये सबसे अद्भुत तरीकों में से एक है जिससे व्यक्ति अपनी सीमाओं से परे जाकर परम संभावना तक पहुच सकता है परम तक पहुचने के कई तरीके हैं पर ये एक अद्भुत और सुन्दर तरीका है देखो मरी रंग में भीगोई डारी देखो मरी रंग में भीगोई डारी देखो मरी रंग में भीगोई डारी मरी रंग में भीगोई डारी देखो मरी रंग में भीगोई डारी मोरी नई रे चुनरी रंग मोरी नई रे मोरी नई रे चुनरी मोरी नई रे देखो मरी रंग में भीगोई डारी देखो मरी रंग में देखो मरी रंग में देखो मरी रंग में भीगोई डारी झाल